एलो फ्रेंस इंडियन फूड में आपका स्वागत है आज की हमारी रेसिपी है फ्राइड हरी मिर्च उससे पहले फ्रेंड मैं आपको पताना चाहूंगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप मेरी चैनल को लाइक करें सस्क्राइब करें और नीचे कमेंट बूटे साइज में रखेंे बड़े बाले मिर्चे इसे मैने इसके दो भाग कर लिया इन्टिल मैंने निकाला इसे दोकन इने काट लिया है बीच में से 2 पार्ट कर लिया है पाउडर लिया है एक चोटा चमच लाल मिच पाउडर दो चोटा चमच धनिया पाउडर दो चोटा चमच चाट मसाला एक चोटा चमच नमक आप अपने टेस्ट के रिख ले सकते हैं एक चोटाच चमच राई अब में कड़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख देती हूं और अब में इसमें राई आड़ करूँगी अब मैं इसमें धनिया पाउडर आड़ करूँगी आज को मैंने धीमा कर लिया है अधिर पाउडर, लाल मिच पाउडर, नमक एड़ एड़ सब्सक्राइड, चाट मसाला, इसे मैं अच्छी से चलाऊंगी ताकि थोड़ा देर मसाला पक जाएं तोड़े देर तक में चलाते रहोंगी ताकि मारा मसाला पक जाए अब मैं इसमें मिर्च आट करूंगी अब इसे एक मिनट तक अच्छे से चलाओंगी आज को दीमा रखेंगे ताकि यह मसाला मारे मिर्च में अच्छे से मिल जाए अब यहाँ तो मिनट तक फ्रैंट्स हम आज को मिडियम रखें इसे चलाते हुए अच्छे से पकने देंगे इसे डपना नहीं इसे खोल के हम इस फकाएंगे नकोड़कैंगे और फ्रैंट्स यह बहुत ही जल्दी बन जाता है और यह बहुत ही टेश्टी लगता है आप इसी तक मैं इसे पकने दूंगी और इसे चलाते रहूंगी कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स मिर्च हमारी थोड़ी थोड़ी पख गई है इसे मैं अब एक मिनट की विए ढग दूंगी अब एक मिनट वाज से में खोल कर चलाऊंगी एक मिनट हो चुका है फ्रेंड्स को चला लेचा है अब इसे फ्रेंड्स मैं खोल को थोड़ा देर और भून होगी मिर्च हमारी पक्चू की फ्रेंड्स पसिसे थोड़ा सा कुरकूरा करना है मैं फ्रेंड को थोड़ा मीडियम रखोंगी मिर्च को एक मिनट तक कुरकूरा होने दूंगी और फ्रेंड्स यह मिर्च खाने में बिल्कूल भी तीखी नहीं होती है आप इसे दाल-चॉल के साथ रोटी के साथ खा सकते हैं एक मिनट हो चुका है फ्रेंड्स अमिर्च हमारा बन के तयार है आप चाहिए तो इसमें नीबू भी एड़ कर सकते हैं इसमें नीबू गर रसेट करूंगी और शेट से मिला देंगें इसमें बन कर दूंगी विए इसमें प्रेंड्स आप देह सकते हैं अधर ये बहुत ही रेसिपी है आप इसे एक बार ज़रू ठाए करें अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई और आफ आप मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट जरू करें मेरे इस वीडियो को देखने के लिए थैंक्यू फ्रेंड्स